नमस्कार क्या हाल चाल है सब ठीक है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अपनों और अपने इनको ख्याल लाख और जब टाइम मिले तो वीडियो जरूर देखो देशी देख बिगार ब्रे पाइल लागला बेट पिल्गुल देशी अंदाज हर दो चार छे दिन में दस दिन में पंदर दिन में कोई न कोई नयो फार्मूला लोगन को भ्रहमित करने के नहीं है सासन प्रसासन सरकार आगे को बढ़ावे अब आदे फादा होगो नुकसान होगो नहीं मालिम लेकिन अब की जो ताजियम आमलो है गे मुझफर नगड देखम बंदित है वोही मुझफर नगड जाने एक पार्टी को जमीन ते आस्मान में पहुँचा दे गे समझ रहे हूं हम समझाए दिए है उन्नेस अगस्त ते सावन महा की शुरूवामा है और सावन महा में कावर यात्रा चालू हो प्रदेश सरकार कावर यात्रा की तैयारी में लगातार लगी हुई है और प्रसासन अपने अपने जिले में दिन रात मेहनत में जुट हुआ है वहीं मुझफवन अगर प्रसासन को एक निर्देश बवाल बनगो है पूरे देश में जो मुझफवन अगर प्रसासन को एक आदेश है एक निर्देश है वातिर राजनितिक माहौल में घमासान है लोगन में घमासान है निर्देश है निर्देश क्या है या भी बताएंगे चलो पहले निर्देश ही सुन लो निर्देश यह है कि कावड यात्रा में लोग गंगा जल हरिद्वार ते ले गए अपने अपने स्थान पे जाएं अब कावड यात्रा की जो पटरी है यानि की जो गंग नहर है गंग नहर के साथ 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 और अपना कावड यात्रा लिखड़े हैं हर द्वार ते ले के और पश्चिम में तो हर जगए यानि की एंसियार में दो सो ढ़ाई सो तीन सो किलो मिटर के एरिया में कावड लेने को सावन में लोग जादा जाएं और ये लोग इनकी माननता है अब अब माम लोगे हैं कि रस्ता में जितने भी मुस्लिम ढावे हैं ठेला बारे हैं पकोडी बारे हैं टायर पिंचर बारे हैं या जो भी कोई है अपनी काई ने दुकान खोल लागी है ठेला लगा राख हो है या खोका धर राख हो है या काई ने अपनी टपरी धर राखी है सब को अपनो नाम लिखनो होगो कि गे हैं इसमाइल खाँ गे हैं सलीम खाँ गे हैं जावेद अली और गे हैं असफाक खाँ और गे हैं मुकेस गे हैं रमेस गे हैं आशीस यानि कि सब को लिखनो पर हो और सब को लिखने को मकसद क्या है सब को यह नाम लिखने को जो फरमान जारी करो है या को मकसद यह है कि कावड यात्रा में जो कावड लेकर आ रहे हैं कावड ती वो पहले ही समझ जाँके कि मुस्लिम है या हिंदू है तो मुसल्मान ते समान ना ले हिंदू ते समान ले और चर्चा ये भी चल लई हैं कि ये खाली सामन के लई या ना है कि आगे तक के नहीं आ भार्मूला बना दी हो गए हो ए बोर्ड अन पहर लिखवा दी हो गए हो है बोर्ड पेंट है चुके हैं और ये एक चर्चा को लेकिन सरकार है प्रथासने का छुपी कर सके हैं उनके हाथ में बुल्डू जा रहे हैं जो चाहें वाय कर सके हैं जब चाहें जाएंगे को गुमा सकें जब चाहें स्टेरिंग मोड सकें पीछे को गुमा सकें यहीं पर बसपा सुप्रिमों बेहन माया वती ने केड़ी पि टल ढावा ठेला आदी दुगानदारन को मालिक को पूरो नाम प्रमुक्तास्ते प्रदर्शित करने को नयो सरकारी आदेश गलत परंपरा है जो स्वहार्द पूर्ण वातावरन को बिगाड सके है जनित में सरकार या को तुरंत वापस ले उनने आगे कहिए कि या प्रकार य जूता चप पर उतार के जाने को गया देश भी अनुचित है और गया देश काफी चर्चा में बना हुआ या मामले में भी सरकार तुरंत ध्यान दे बता दे या ते पहले भी ओवेसी और जावेद अख्तन ने प्रसासन के निदेश पर आपक्ति जदाई ही उनने सूसल इडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर विरोध जताया है और सरकार तिया आदेश को वापस लेने की बात कही है तो गे उत्तर प्रदेश पिसासन द्वारा आदेश जारी करो गए हो है कि सब चितने भी कावड मार्क पर हुटल वारे हैं ठेला वारे हैं पंचर वार पर ही बाए हैं अब तो सबस्वी को इसे भी नाम आम लिखने पर आगहें अब देखो आगह क्या हो बदेखने वारी बात हो गी लेकिन अभी तो लगनारी की निरस्त हो अभी तो लग रही है कर पूरी जान पगड़ रही है आदेश की कौँपी जान पगड़ रही है बसपा सुप्रिमों बहन मायवती ने विरोध करो है और राजनितिक पार्टी भी आप विरोध कर रही है और आगे देखने बारी बात होगी कि आदेश में कोई तब्दिली हो इनते बताओ के आदेश सही है या गलत है सो होनों चाहिए या नहीं होनों चाहिए तो अभी के लिए हैं सिर्फ इतनों ही और नई वीडियो में फिर रूबरू होंगे जब तक कि नहीं है देशी देख बिगर बिरेक और बगर लाग लपीट बिलकुल देशी अंदाज में